हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज का वर्ड है distant. Distant means far away. इसका हिंदी में मतलब होगा बहुत दूर या दूर का। जैसे आप कहना चाहते हो कि रेखा मेरी दूर की रिश्तेदार है, तो आप ऐसे कह सकते हैं Rekha is my distant relative. Rekha is my distant relative. स्थान या समय की दृष्टि से बहुत दूर बताने के लिए भी हम डिस्टेंट का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल आप ले सकते हैं a distant country, a distant memory. अब चलो इन्हें एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। The time I spent with my mother is now a distant memory. The railway station is about 50 kilometres distant from my home. Distant का यूज़ हम उस पर्सन को भी डिस्क्राइब करने के लिए करेंगे जो बहुत फ्रेंडली नहीं होता, यानी कि जो लोगों को अपने इमोशंस ज़्यादा शो नहीं करता, थोड़ा अलग थलग सा रहता है। He is distant and mute. देखिए म्यूट का मतलब होता है चुप, आ, लेकिन इसका मतलब वो नहीं है कि जो बिल्कुल भी ना बोले उसके लिए आप म्यूट वर्ड का यूज़ करेंगे। आ, कुछ बंदे होते हैं जो बहुत ही कम बोलते हैं, यानी कि इतना जितना कि बस ज़रूरी है, उनके लिए भी आप म्यूट वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए मान लो कि आप किसी से बात कर रहे हो लेकिन जो सामने वाला बंदा है आपकी बात पर ध्यान नहीं दे रहा है, उसका ध्यान कहीं और है। वो सामने तो आपके खड़ा है लेकिन उसका दिमाग पूरी तरह से कहीं और है, तो वहाँ भी हम डिस्टेंट वर्ड का यूज़ करेंगे। चलिए एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। He seemed distant, his mind was on something else. तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं। हिट कर दीजिए बेल आइकन को जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।